सिंघाड़े में पोशीदा सेहत के हैरान कुन फ़वाइद जानें। आपने सिंघाड़े का नाम सुना ही होगा। इसको उर्दू में singhara और इंग्लिश ज़बान में Water chestnut कहते हैं। रंगत के लिहाज से ये काला होता है और ये कीचड़ में उगने वाला पौधा है। सिंघाड़े के पौधे पर टहनियाँ ही होती हैं और इस पर पत्ते नहीं होते। singhara भी आलू की तरह ही ज़मीन के नीचे उगता है। सर्दियों के आगाज़ पर ही singhara मार्केट में बआसानी मिल जाता है। काले रंग का छिलका उतार कर फली की गिरी अंदर से सफ़ेद रंग में खाई जाती है। आप इसको कच्चा भी खा सकते हैं और अगर उबालना चाहें तो उबाल कर मज़ेदार गिरी खाई जाती है। इसको सब बड़े शौक़ से खाते हैं। चीन में बसने वाले लोग सिंघाड़े को अपने खानों में इस्तेमाल करते हैं। सिंघाड़े में carbohydrates, vitamin A, vitamin B, iodine, magnesium, zinc, iron, protein, potash और कॉपर काफ़ी मिकदार में पाया जाता है। जायके के लिहाज से ये फल दूसरे फलों से ज़रा मुख्तलिफ होता है और अगर इसको कच्चा खाया जाए तो ये थोड़ा मीठा और ख़स्ता होता है और इसे उबाल कर खाया जाए तो और भी ज़्यादा मज़ेदार हो जाता है। इसका पाउडर भी बनाया जा सकता है और महफूज करके रखा जा सकता है या फिर खानों में इस्तेमाल किया जा सकता है। सिंघाड़े का इस्तेमाल कम मिकदार में करना चाहिए। सिंघाड़े के फ़वाइद। ये भूख को बढ़ाता है। singhara अमराज क़ल्ब में फ़ायदा मंद रहता है। singhara दुबले पतले अफराद को मोटा करता है। singhara हलक की खुश्की को दूर करने में मददगार है। singhara गुर्दे की पथरियों को तोड़ने के लिए बेहतर काम करता है। singhara तिल्ली की कमज़ोरी को दूर करता है। singhara दिमाग की सेहत के लिए भी मुफीद है। singhara जिस्म में खून की रवानी को बेहतर बनाता है। singhara खांसी को ख़त्म करने में मदद करता है। singhara मैदे और अंतड़ियों के ज़ख्मों को शिफा देता है। singhara बुढ़ापे में कमज़ोर याददाश्त को बेहतर करने में मददगार है। खूनी दस्तों में सिंघाड़े का इस्तेमाल फ़ायदेमंद रहता है। singhara खाने से दांत मजबूत और चमकदार होते हैं। ज़चगी के बाद ख़वातीन का सिंघाड़े का आटा इस्तेमाल करना बेहद मुफीद होता है। singhara के पाउडर को ज़ख्मों पर छिड़काया जाए तो खून बहना रुक जाता है। मक़अद के नासूर में singhara खाना फ़ायदेमंद है। सिंघाड़े का हलवा जिस्म को फरबा करता है। मज़ीद ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब।